हलो दोस्तों मैं पशान आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक वीटी टो कमुटी में स्वागत करता हूं तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप केंडल के स्ट्वेंद को आइडेंटिफाई करते हुए अपने लिए ट्वेडिंग स्ट्राइजी फ अब हमें सेल सेर तरफ जाना ऐसा इसले क्योंकि आप काफी हद तक PLAYERS के स्ट्वेंद को बी आइडेंटिफाई कर पायेंगे और जहां पर एक रहtest को आप कोई बी इस्ट्रेंडि Update कर सकते कि कैसे हम केंडल के स्ट्वेंद की स्ट्वेंद्ट्वार्म कर सकते हैं तो चलि कर सकते हैं तेहां पर सबसे पहले हम चार्ट पर आ गए और यह जो चार्ट है आपका देख सकते हैं बजाज कर सकते हैं आप चाहों तो ईट्राट एडिंग कर सकते हैं और और स्विंग स्विंग टिर सबसे बेसिक जो फंडा जो बेसिक रूल है आपको सपोर्ट डेवल और स्ट्रेंट्वाइब करना ही होगा और यह आप आइडेंटिफाइब कर लेते हैं तो उसके बाद हम आसानी से कोई भी स्ट्रेडि सेट अप कर सकते हैं और यहां पर केंडल के स्ट्वेंद के ऊपर बा और यहीं से आपका नीचे लॉट गया मतलब यह जो लेवल है यह हमारे लिए क्या काम कर रहा है यह हमारे लिए आपका एक इंपोटेंट और काफी स्ट्रॉंग रिश्टेंज के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है अब यहां पर हमें ट्वेडिंग पोजिशन कब ले सकते लेकिन आगर वहां से रिवर्सल दिखाया सकते हैं तो यहां त मैं करिब पहुचा है, तो हमें क्या देखने को मिला है? कि दो candle में जबडस्त long till at the top का formation हुआ है. Long till at the top का मतलब क्या है? Long till at the top का मतलब है, कि यहाँ पे जो buyers है वो हमें क्या दिख रहे है? Buyers यहाँ पे हमें कमजोड दीख रहे हैं तो उससे हमें क्या पता चला उससे हमें यह पता चला है कि यहां पर बायर्स कम जोर हैं अब जैसे ही कम जोर हुए तो मार्केट के लेंग। एक ही लोग रहते हैं Sellers, तो हम देखेंगे क्या Sellers strong हो रहे हैं, तो यहाँ पर दीरे-दीरे आपके Sellers भी strong हो रहे हैं, और देख सकते हैं, आपका volume भी rate आता जा रहा है, तो यहाँ पर हम इस candle के लोग को mark करेंगे, और जैसे price इस candle के लोग को break करके नीचे जाएगा, यहाँ मेरा SL के रूप में काम करेंगा, और पहला target price हमारा यह हो जाएगा, और दूसरा target price हमारा यह हो जाएगा, तो इस तरीके से लगवख दोनों target price को इसने hit किया है, तो इस तरीके से यहाँ पर आप trading positions initiate कर सकते हैं, और यहाँ पर अगरम Sellers की तरफ entry की बात करें, यह हमारा ज इस तरीके से आप candle के strength को चेक करते हुए, आसानी से आप trade initiate कर सकते हैं, यहाँ पर कोई भी complications नहीं था, सबसे पहले यहाँ पर हमने resistance level को identify किया, और जैसे हमारा resistance level क्लियर हो गया, हमने क्या देखा, कि price जब resistance level करीब आया है, तो buyers में कमजोरी दिखा या नहीं दिखा, जा सकते हैं, और यहाँ पर रिवर्सल का वेट करेंगे, और जैसे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाना स्टार्ट किया, हम सेल सारी की तरफ जाके profit बना लेंगे, लेकिन अगर प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर भी निकलता, ऊपर आ जाता, तो उपर में हम लिके हमें उसके साथ जाना है, हमें कमजोर के साथ नहीं जाना है, यहाँ पर आप समझ गये होंगे, आपको करना क्या है, उसकी बाद अगर हम दूसरे एक्जामपल पर आते हैं, दूसरा एक्जामपल आपका, इसका भी 15 मिनाट टाइम फ्रेम बादा चार्ट ही लेरें, जिसके बेसिस पर आप इंट्वाडे, बीटिएसटी और स्विंग ट्वेडिंग आसानी से कर सकते हैं, और यहाँ पर भी आप देखें, तो यह जो लेबल है, यह हमारे लिए यहाँ तक क्या काम कर रहा था, सपोर्ट की रूप में काम कर रहा था, और जैसे प्राइस ग्य है, तो ब्रेक करके ऊपर जाएगा, तो भाई करेंगे, तो रिवर्सल आएगा, तो सेल सेर की तरफ नीचे जाएगा, तो हम सेल करेंगे, तो देखें, यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेंथ की कमी दिखा है, लेकिन वापस से बाइस मजबूत हो गए, तो कोई टेंशन वाली नहीं होगा, मतलब यहाँ पर हमें रिवर्सल के लिए जाना होगा, तो इंटीनों के अनल का जो भी लोइस्ट पॉइंट उसको माक करेंगे, जैसे उसको ब्रेक करके नीचे आए, हम सेल सेर की तरफ जाएगे, यह पॉइंगे, पहला टागेट पैस ही हो जाएगा, दूसर टागेट पैस आप और प्रिविएस लोग के वेसिस पर रख सकते हैं, तो आप ट्वेलिंग एसल का भी स्तमाल करते हुए, मैक्सिमम प्रॉफिट डिराइव कर सकते हैं, तो इस तरीके से इस लेवल के आसपास यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेवल बनेगा 905 के करीब, और तो हमारा प्रॉफिट बुकिंग होगा, वह होगा लगबग 895 करीब, तो इस तरीके से यहाँ पर हम 10 प हैं 10 पॉइंट के प्रॉफिट के रहे हैं यहाँ आसानी से जा सकते हैं, 10 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पहлем है, यहाँ परे लगबग 1% से ज़्यादा का उपल तरीके से candle के strength को check करते हुए हमने देख लिया कि कब हमें बाइसर की तरफ जाना और कब हमें सेलसर की तरफ जाना यहां पर हम और भी example देखेंगे लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको चैनलिस्टिक के बारे में study करना from basic to advance और आप खुद से अपना training decisions ले सके खुद से यह सारा काम कर सके इसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया है आप उस कोर्स के लिए जा सकते हैं लेकिन उसके आपको हमारा mobile app एक्विडियर कमुडिटी को डाउनलोड करना होगा play store से और उस options के बारे में basic से लेके advanced level तक सारा information gather कर सकते हैं और आप stock market में भी complete information gather कर सकते हैं और वहां पर हमने इस तरीके से सारे information और knowledge आपको दिया है कि आप stock market को as a secondary source of income के रूप में tweet कर सकते हैं यहां पर आप part time income अपना generate कर सकते हैं और हमारा weekly live interactive classes भी चलता जहां पर आपके doubt clear किय जाते हैं तो आप एक बार हमारा mobile app download करके course को जोड़ देखिए अगर आपको पसंद आता तो आप enroll कर सकते हैं तो चले यहां पर आगे बढ़ते हैं तो यहां पर हम अगले example पर आते हैं और next example जो हमारा हुआ है HDFC limited का 15 minutes time frame बाला chart है और यहां पर जो हम trading decisions initiate करें वह 30th of September 2022 की बात करें उससे एक trading session पहले closing के time में देख सकते हैं sellers थोड़े से कमजोर दिखे थे उसकी बाद 30th September को market gap down open हुआ था और initial में जो sellers थे वह काफी हद तक यहां पर हमें strong दिख रहे थे लेकिन जैसे ही RBI policy का news आया उसके बाद जो sellers है वो थोड़े से हमें कमजोर होते हुए दिखे और sellers का कमजोरी का idea हमें candles लग गया क्योंकि यहां पर यहां पर यहां पर एक support table का भी formation देती है उसके बाद बायर्स ने entry मारा और इस candle के high को break करके उपर निकला है तो उसकी बाद जैसे यह candle close हुआ अगला candle open हुआ यहां पर हम बाइसार की तरफ entry लेंगे और यह candle हमारा जो green candle है उसका lowest point SL के रूप में काम करेगा first target price हम इस लेवल के लिए जा सकते हैं उसके बाद हम further 2235 करीब और जो हमारा profit booking होगा वह हमारा होगा 2278 के करेब यहां पर मुझे अच्छा खासा profit मिलता हुआ दिख रहा सेम डे हमने entry किया और सेम यहां पर हमें profit मिलता हुआ दिखा है तो उमीद करते हैं यह concept आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम candle के strength को चेक करते हुए हम यहां पर अपने लिए trading strategy form कर सकते हैं और हमें इसके जरी idea मिल जाएगा कि कब हमें buy side की तरफ जाना और कब हमें sell side की तरफ जाना उमीद करते हैं कि अगर आप इसको follow करेंगे तो इसके basis पर भी आपको आइडिया मिल जाएगे कब buy करना और कब sell करना और काफी हद तक यहाँ पे आप trap से भी बच सकते हैं क्योंकि कब हमें क्या नहीं करना है इसके बारे में भी आपको idea यह देता रहेगा time to time उमीद करते हैं कि यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिंद